हेलो स्टूडेंट्स, रासायनिक आबंधन तथा आणविक संरचना में जिस पर सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं वह टॉपिक है हाइब्रिडाइजेशन एंड Shape, संकरण और आकृति। तो आज के लेक्चर में हम इस पर आधारित बहुत सारे क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और उसके पहले थोड़ी सी थ्योरी को समझते हैं। तो देखिए, सिंगल बॉन्ड का अर्थ होता है वन सिग्मा, डबल बॉन्ड का अर्थ होता है one sigma plus one pi, triple bond का अर्थ होता है one sigma plus two pi. अब बात करते हैं संकरण, जिसे हम हाइब्रिडाइजेशन भी बोलते हैं। यहाँ पर हमें सिर्फ ज़रूरत होती है सिग्मा आबंध और एकाकी युग्म, जिसे हम नंबर ऑफ लोन पेयर्स बोलते हैं। तो इस फॉर्मूले का उपयोग हम हाइब्रिडाइजेशन के लिए करते हैं। अब देखते हैं कि अगर संकरण यानी अगर सिग्मा आबंध और एकाकी युग्म का योग दो आए, इसका अर्थ होता है sp, तीन आए इसका अर्थ होता है sp2, फोर आए इसका अर्थ होता है sp3, फाइव आए इसका अर्थ होता है sp3d और sp3d2। यहाँ पे केंद्रीय परमाणु को हम आइडेंटिफाई करते हैं। तो बच्चों यहाँ पे देखिए कि यहाँ पर हमारा जो केंद्रीय परमाणु है बोरॉन, कार्बन, ऑक्सीजन और कार्बन। तो यहाँ पर हमें संयोजकता इलेक्ट्रॉन को उपयोग करना है। पहला प्रश्न लेते हैं और आप मान लीजिए ऐसे हमने उदाहरण लिया है, अभी हम जेई और नीट के प्रश्नों को तुरंत सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर सिग्मा आबंध की संख्या चार है, चार अर्थात यहाँ पे सिग्मा आबंध अगर आपका चार है अर्थात यह sp3 hybridisation है। बात करते हैं जल की, यहाँ पर ऑक्सीजन का संयोजकता इलेक्ट्रॉन छह इलेक्ट्रॉन होता है क्योंकि यह एक केंद्रीय परमाणु है। तो यहाँ पर ऑक्सीजन को हम इस तरह लिखेंगे और यहाँ पर हम देखते हैं कि एक ऑक्सीजन, ऑक्सीजन अपने एक एक इलेक्ट्रॉन को हाइड्रोजन के साथ शेयर करता है और इस प्रकार की आकृति का निर्माण करता है। तो यहाँ पर अगर आपसे कोई पूछे कि इसका एकाकी युग्म कितना है तो आपको यहाँ पर लोन पेयर की संख्या दो बतानी है। जबकि अगर आपसे कोई सिग्मा आबंध के बारे में पूछे तो आपको उसकी संख्या यहाँ पर दो बतानी है। तो यह टोटल जो संख्या है हाइब्रिडाइजेशन की यह फोर आएगी, अर्थात sp3 hybridisation, sp3 संकरण, मतलब जल में भी संकरण sp3 होता है। अमोनिया का केस देखते हैं, जैसा कि हम जानते हैं नाइट्रोजन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन पाँच होता है और यहाँ पर वह तीन हाइड्रोजन के साथ एक एक इलेक्ट्रॉन संयोग करके इस तरह की आकृति को बनाता है। तो यहाँ पर सिग्मा आबंध तीन और एकाकी युग्म चार होता है, अर्थात यहाँ पर यह चार मतलब sp3 hybridisation यह बनाएगा। तो बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक अभी हमने समझा। तो यहाँ पर देखते हैं कि अगर sp है तो इसकी आकृति रैखिक होगी। Sp2 है अर्थात त्रिकोणीय समतल, हम देखेंगे, इसे समझेंगे। यहाँ पर अगर एकाकी युग्म की संख्या जीरो हो, लेकिन ऐसे भी कुछ अणु होते हैं जहाँ पर एकाकी युग्म की संख्या एक, दो, तीन अर्थात चार भी हो सकती है। तो ऐसे प्रश्नों को भी सॉल्व करेंगे और हर एक प्रश्न को सॉल्व करते हुए हम चीज़ों को समझेंगे। Sp3d अर्थात यहाँ पर अगर इनका कुल योग निकाले तो पाँच आएगा। जैसे PCl5 हमारा एक बहुत अच्छा उदाहरण है, जहाँ पर आप जानते हैं कि अगर आपको सिग्मा आबंध की संख्या पूछी जाए तो आप यहाँ पर बहुत आसानी से यहाँ पे बोल सकते हैं कि सिग्मा आबंध की संख्या पाँच है और इसका हाइब्रिडाइजेशन फाइव होगा। ठीक इसी प्रकार यहाँ पर भी एक sp3d2 की बात कर लेते हैं और यहाँ पर हमारे पास बहुत अच्छा उदाहरण SF6 है। तो हम इन सभी चीज़ों को समझेंगे। बच्चों, अगर आप वीडियो नंबर ग्यारह को चेक करें तो वहाँ पर ये चीज़ें हमने सीखी हैं, लेकिन अगर आपको वहाँ पे नहीं समझ में आए तो यहाँ पर भी हम इन सभी चीज़ों को फिर से डिस्कस करेंगे प्रश्न के माध्यम से, क्योंकि ये प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, टॉपिक नया है तो हो सकता है समझ में ना आए। तो सबसे अच्छा उपाय यह है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों को सॉल्व करें। तो ये चीज़ आपको ncert में मिलेगी और वहाँ पर इन चीज़ों को पढ़िए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि बेसिक हमारा ncert होता है, प्रश्न तो हम सॉल्व कर पाएंगे। तो आइए पहला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि समभुज आकृति में होता है। यहाँ पर समभुज आकृति मतलब जिस, यहाँ पर समभुज आकृति का अर्थ है कि जिसकी, अब यहाँ पे देखिए अगर हम sp2 संकरण की बात करें तो यहाँ पर अगर हम sp2 देखें तो इसकी जो मेन आकृति होती है, अगर BCl3 की बात करें, यहाँ पर BCl3 की बात करें तो यहाँ पर बोरॉन की जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है, यहाँ पर जो संयोजकता इलेक्ट्रॉन है वह तीन होगा। क्लोरीन की हम वैलेंसी लेंगे क्योंकि यहाँ पर यह एक सराउंडिंग एटम है तो हम इसकी वैलेंसी को कैलकुलेट करेंगे, तो यहाँ पर यह एक एक होगा। अब देखिए अगर बोरॉन यहाँ पर हर क्लोरीन के साथ इलेक्ट्रॉन अपना शेयर करता है तो यहाँ पर इस तरह इलेक्ट्रॉन पेयर बनेगा। अब देखिए BCl3 की आकृति के बारे में देखिए, यह बिल्कुल त्रिभुज के समान है, बिल्कुल ट्रायंगल के समान है। यह कैसा है? यह बिल्कुल ट्रायंगल के समान है। तो इसलिए, और यहाँ पर सिग्मा आबंध कितना है? यहाँ पर सिग्मा आबंध तीन है, यहाँ पे तीन सिग्मा आबंध है। इस यहाँ पर जो हाइब्रिडाइजेशन होगा sp2 होगा और इसकी आकृति बच्चों, इसकी आकृति होगी sp2, तो यह sp2 संकरण होगा। तो समभुज आकृति कहाँ मिलती है? sp2 में मिलती है। उदाहरण है BCl3, B F three, B I three, ये सभी इसके बहुत अच्छे एग्जाम्पल है। आप ज़रूर सॉल्व करिए और समझिए कि कैसे आकृति हम निकाल सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न लेते हैं, निम्नलिखित में से किस अणु में परमाणु की व्यवस्था रैखिक नहीं है? तो यहाँ पर आपको ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको बेसिक भी आता है तो आप जानते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड का स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार का होता है, कुछ इस प्रकार का होता है। सी टू एच टू की बात करें तो यहाँ पर या भी कुछ इस प्रकार का हमें देखने को मिलता है। बी ई टू की बात करें तो वह भी इस प्रकार का होगा। तो यहाँ पर ये चीज़ हमें समझ में आती है कि यह सभी लीनियर है, अर्थात रैखिक है। यह सभी क्या है? रैखिक है। यहाँ पर ये सभी रैखिक हैं। लेकिन अगर हम H2S का एग्जाम्पल ले तो हम जानते हैं कि इसके पास सल, सल्फर के पास जो संयोजकता इलेक्ट्रॉन है वह छः है और यहाँ पर हमारे पास दो हाइड्रोजन है और हाइड्रोजन की हम लेंगे वैलेंसी। अब देखिए सल्फर के पास संयोजकता इलेक्ट्रॉन छः है तो यहाँ पर वह दो एकाकी युग्म बनाएगा और हाइड्रोजन के साथ एक एक इलेक्ट्रॉन को शेयर करेगा। इसका अर्थ है कि कुछ इस प्रकार की आकृति आएगी और यहाँ पर सिग्मा आबंध दो और एकाकी युग्म यहाँ पर हमें मिल रहा है दो, अर्थात यह टोटल योग होगा फोर और फोर का अर्थ होता है sp3 hybridisation और हम जानते हैं कि sp3 hybridisation tetrahedral होता है बच्चों, टेट्राहेड्रल होता है। sp3 की जो आकृति होती है वह यहां मैं लिख दे रही हूं, या टेट्राहेड्रल कहलाती है या कभी भी रैखिक नहीं हो सकती। तो यहाँ पर ये चीज़ हमें समझ में आती है। जैसे मीथेन या एक टेट्राहेड्रल कंपाउंड है, चतुष्फलकीय कंपाउंड है, जैसे जल, अमोनिया, इन सभी का हाइब्रिडाइजेशन sp3 होगा। ठीक इसी प्रकार या कभी रैखिक नहीं हो सकता है, तो या sp3 है और या कभी रैखिक नहीं होगा। हमेशा बात को याद रखिए कि sp hybridisation, जो sp hybridisation होता है उसकी आकृति हमेशा रैखिक होती है, हमेशा रैखिक होती है। कैसे समझ सकते हैं, तो आइए थोड़ा इसे और अच्छे से समझ लें। मान लीजिए अगर मैंने कार्बन डाइऑक्साइड लिया और यहाँ पर मैंने सिग्मा आबंध इस कार्बन के लिए निकाला, सिग्मा आबंध इस कार्बन के लिए निकाला, तो आप बताइए कि यहाँ पर कितने सिग्मा आबंध है। तो यहाँ पर जो सिग्मा आबंध हमें मिलेगा उसकी संख्या दो अर्थात sp।
आकृति क्या है? रैखिक। यहाँ पे देखिए केंद्रीय परमाणु में sp2 संकरण हो सकता है, तो यहाँ पे ऑप्शन बी हमारा करेक्ट होगा। समझ लेते हैं कैसे। यहाँ पे देखिए अमोनिया का आप कैलकुलेट करिएगा, sp3 आएगा या sp आएगा और यहाँ पर ये भी sp आएगा। लेकिन हम यहाँ पे BF3 पर देखते हैं कि BF3 की आकृति कैसी होगी। तो BF3 के लिए आप देखिए कि बोरॉन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन तीन होगा, तीन फ्लोरीन को इस तरह लिख दीजिए। और हम जानते हैं कि बोरॉन हमारा केंद्रीय परमाणु है। इसका अर्थ क्या है कि हमें फ्लोरीन को सराउंडिंग में, मतलब उसके चारों तरफ रखना है। बोरॉन अपना तीन इलेक्ट्रॉन लेकर आ गया, फ्लोरीन की वैलेंसी एक है, वह अपना एक इलेक्ट्रॉन लेकर आ गया। आकृति कैसी होगी? आकृति ऐसी बन जाएगी। यहाँ पर कितना सिग्मा आबंध है? तीन सिग्मा आबंध है। तीन सिग्मा आबंध का क्या अर्थ होता है बच्चों? तीन सिग्मा आबंध का अर्थ होता है sp2 मतलब वन प्लस टू अर्थात तीन, sp3 का मतलब होगा फोर, sp3d का अर्थ होगा फाइव, sp3d2 का अर्थ होगा छः। तो यहाँ पर सिग्मा आबंध कितना आया? तीन सिग्मा आबंध, अर्थात यह भी हमारा sp2 hybridisation होगा। नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं, कौन सी संरचना रैखिक है? कार्बन डाइऑक्साइड की आकृति को देखिए। यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड की आकृति आपको बनाने आता है और बिल्कुल यही आकृति होती है। यहाँ पर सिग्मा आबंध देखिए, एक पाई में एक सिग्मा और एक पाई उपस्थित है। हम केंद्रीय परमाणु के लिए संकरण यानी हाइब्रिडाइजेशन निकालते हैं। तो यहाँ पर अगर मैं आपसे पूछूं कि सिग्मा आबंध की क्या संख्या है, तो आप बोलिएगा दो। एकाकी युग्म की क्या संख्या है, तो यहाँ पर कोई भी एकाकी युग्म नहीं है। इसका अर्थ यह है कि हाइब्रिडाइजेशन, जिसे हम संकरण भी बोलते हैं, वह हो जाएगा दो, और दो का अर्थ होता है sp और sp का अर्थ होता है रैखिक। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हमने फर्स्ट स्लाइड में लिखा है। बच्चों ये जो मैं अभी आपको लिख के बता रही हूँ, ये सभी आपको पीडीएफ में आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, तो आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं, इसमें कौन टेट्राहेड्रल नहीं है? तो बच्चों यहाँ पे देखिए कि अगर आप जल की आकृति हमने डिस्कस की थी, या आपका sp3 hybridisation होगा, यहाँ पर दो सिग्मा प्लस दो लोन पेयर थे, आपको याद होगा तो ये दो सिग्मा दो लोन पेयर थे। B H F four minus यहाँ पे देखिए ये भी आपका sp3 hybridisation होगा, पर B H three S P two होगा। ये जैसे बिल्कुल बी एफ थ्री की आकृति हमने डिस्कस की, बिल्कुल बी एच थ्री की आकृति भी वैसी होगी और यह sp2 hybridisation होगा। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट होगा। यहाँ पे देखिए ये sp3 है, एक बार इसे देख लेते हैं। अगर बी एच फोर माइनस की बात करें तो वह कुछ इस प्रकार का होगा, मतलब यहाँ पर कितने सिग्मा आबंध है, यहाँ पर चार सिग्मा है। चार सिग्मा का अर्थ क्या होता है, sp3। NH4 plus की बात कर ले तो नाइट्रोजन बीच में चारों तरफ हाइड्रोजन आएगा और यहाँ पर कितने सिग्मा आबंध है, चार, तो इसका भी अर्थ हुआ sp3। तो यहाँ ऑप्शन बी हमारा करेक्ट होगा। ये ए ऑप्शन ए सी डी ये सभी टेट्राहेड्रल संरचना दिखाएंगे। BCl3 समतलीय अणु है जबकि NCl3 एक पिरामिड है। क्यों, तो इसे देखते हैं। देखिए BCl3 का जब हमने यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन निकाला तो sp2 हुआ, तो हमने इसे कैसे एक त्रिभुज के अंदर में लिखा, इसे हमने एक त्रिभुज के अंदर में लिखा ठीक इस प्रकार। यहाँ पे कोई भी एकाकी युग्म नहीं है, यहाँ पर कोई भी एकाकी युग्म नहीं है। बात करते हैं NCl3 की, बात करते हैं NCl3 की। अगर आप यहाँ पर नाइट्रोजन के वैलेंस इलेक्ट्रॉन के बात करें तो यहाँ पे पाँच, क्लोरीन यहाँ पर तीन है। यहाँ पर ये आकृति कुछ इस प्रकार की होगी कि तीन क्लोरीन के साथ तीन सिग्मा बॉन्ड, तीन सिग्मा बॉन्ड और एक एकाकी युग्म। एक एकाकी युग्म मतलब यहाँ पे तीन सिग्मा और वन लोन पेयर, अर्थात इसकी संख्या हो गई चार। ये हो गया आपका sp3, जिसे हम टेट्राहेड्रल भी बोलते हैं। तो देखिए यहाँ पर NCl3 जैसा कि CH4, आपका अमोनिया, जल, ये सभी टेट्राहेड्रल हाइब्रिडाइजेशन, चतुष्फलकीय हाइब्रिडाइजेशन दिखाते हैं। तो देखिए अगर हम CH4 को लिखें तो हम इस तरह लिखते हैं जो इसकी आकृति होती है। ठीक उसी प्रकार अगर हम NCl3 को लिखेंगे तो एक लोन पेयर को इस तरह और क्लोरीन को इस तरह लिखेंगे। और यहाँ पर मैं बोल दूं कि आकृति आकृति में हम यहाँ पे देखिए, हमने यहाँ पे क्या लिखा था कि हम आकृति में एकाकी युग्म नहीं लेते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हम आकृति में एकाकी युग्म नहीं लेते हैं, तो यहाँ पर हम आकृति में एकाकी युग्म नहीं लेंगे। तो यहाँ पर अगर N C L three में से हम उसका लोन पेयर निकाल दें, अगर हम इसका लोन पेयर निकाल दें तो वह कुछ इस प्रकार का दिखेगा, वह कुछ इस प्रकार का दिखेगा बच्चों। तो यहाँ पर यह कैसा है, पिरामिड Shape का है, यह पिरामिड Shape का है। तो इसका रीजन क्या है, B C L three में एकाकी युग्म नहीं होता जबकि N C L three में एकाकी युग्म होता है। ऑप्शन डी हमारा करेक्ट है। यहाँ पे ए एस एफ फाइव की बात करेंगे और यहाँ पर मैं आपको बता दूं ये आर्सेनिक ग्रुप 15 का एलिमेंट है, ग्रुप 15 से आता है, वर्ग 15 से आता है, फास्फोरस नाइट्रोजन की फैमिली से आता है। और यहाँ पर आर्सेनिक का जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है वह भी 5 होता है। तो देखिए यहाँ पर ए एस एफ फाइव मतलब 5 वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, तो कुछ इस प्रकार यहाँ पे 5 सिग्मा होंगे, 5 सिग्मा, 5 सिग्मा अर्थात एस पी थ्री डी, 5 सिग्मा अर्थात S P three D. S P three D की आकृति बच्चों कुछ इस प्रकार की होती है। इसका एग्जाम्पल आप पी सी एल फाइव का एग्जाम्पल देखिएगा तो वहां पे आपको समझ में आएगा। यहाँ पे आर्सेनिक, इस कोने पे एक फ्लोरीन, इस कोने पे एक फ्लोरीन, इस क्लोरीन, इस पे एक फ्लोरीन, ऊपर की तरफ एक फ्लोरीन, नीचे की तरफ एक फ्लोरीन। तो देखिए अगर एस पी थ्री डी है, यहाँ पर अगर एस पी थ्री डी है तो यहाँ पे देखिए एस का एक ही कक्षक होता है, एस का एक कक्षक होता है। पी थ्री मतलब पी एक्स भी है यूज किया गया, पी वाई भी, पी जेड भी और डी। और अगर यहाँ बच्चों याद रखिए कि अगर डी है और यहाँ पर सिग्मा आबंध है, अगर सिग्मा आबंध है तो यहाँ पर हम सिर्फ डी जेड स्क्वायर कक्षक का उपयोग करेंगे, डी जेड स्क्वायर कक्षक का उपयोग करेंगे। यहाँ पर हम देखिए, यहाँ पर बच्चों, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि यहाँ पर अगर आप आकृति को देखिए, यहाँ पे आकृति देखिए, यहाँ S P X P Y P Z. अब यहाँ पर आपको कंफ्यूजन कहाँ पे होना चाहिए, ऑप्शन बी और सी में। तो यहाँ पर हम एक्स वाई प्लेन लिए, हम लोग यहाँ पर एक्स वाई प्लेन लिए। यहाँ पर ऑप्शन सी, क्योंकि ये जो है ये जेड एक्सिस इसे हम मानते हैं, इसे हम जेड एक्सिस मानते हैं बच्चों, इसे हम जेड एक्सिस मानते हैं। और यहाँ पर कौन होगा, पी जेड होगा और डी जेड स्क्वायर होगा। क्लियर है। हम यहाँ पर देखिए, मैं इस ब्लैक रंग वाले को, मैं इस ब्लैक रंग से इसे करती हूँ, इसे हम एक्स वाई प्लेन मानते हैं, इसे हम एक्स वाई प्लेन मानते हैं, इसे हमने एक्स वाई प्लेन कहा।
और हमने जो लाल रंग से किया है उसे हमने जेड एक्सिस बोला। तो जेड एक्सिस पे अगर आप बात करें तो यहाँ पर एक आर्सेनिक, यहाँ फ्लोरीन, यहाँ फ्लोरीन, यहाँ फ्लोरीन और यहाँ फ्लोरीन। तो यहाँ पे एक्स वाई एक्सिस में तीन, यहाँ पे एक्स वाई एक्सिस में हमें तीन परमाणु मिलेंगे, चार परमाणु। ठीक है बच्चों, यहाँ पे हमें चार परमाणु मिलेंगे, तीन फ्लोरीन और एक आर्सेनिक। लेकिन दो फ्लोरीन कहाँ जाएंगे? एक पीजेड में जाएगा और डीजेड स्क्वायर में। क्योंकि अगर एक्सिस की बात करें तो अगर हम एक्सिस को ड्रॉ करते हैं तो हम एक्सिस को इस तरह ड्रॉ करते हैं, ये एक्स, ये वाई और ये जेड। तो यहाँ पर ऑप्शन सी हमारा करेक्ट होगा। निम्न में से कौन सा अणु समतलिया है? समतलिया का अर्थ क्या होता है बच्चों? यहाँ पर हम इस चीज को समझेंगे कि समतलिया मतलब समतल, यहाँ पर समतल, तो यहाँ पे समतल कौन होगा उसे देखते हैं। यहाँ पे XeF4 समतल है, कैसे इसे समझते हैं? सबसे पहले हम XeF4 में हम जानते हैं कि जिनॉन एक उत्कृष्ट गैस है और उत्कृष्ट गैस का वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना होता है? आठ होता है। तो फ्लोरीन यहाँ पर है चार, यहाँ पे हमारे पास चार फ्लोरीन है और फ्लोरीन कहाँ पे जाएगा? साइड में जाएगा, सभी सभी साइड में जाएगा। यहाँ पर अगर फ्लोरीन साइड में जाएगा तो कितने एकाकी युग्म बनेंगे? तो यहाँ पर सिग्मा आबंध हमें चार मिलेंगे और एकाकी युग्म हमें यहाँ पर दो मिलेंगे। यहाँ पे देखिए क्योंकि आठ वैलेंस इलेक्ट्रॉन है तो उसे यूज करना है, उसका उपयोग करना है। तो यहाँ पर जो संकरण हमें मिलेगा वो आएगा छः, अर्थात sp3d2 hybridisation आएगा sp3d2। अब sp3d2 को हम कैसे लिखते हैं उसे थोड़ा समझते हैं। sp3d2 की जो एक्चुअल में आकृति होती है वह इस प्रकार की होती है। जो sp3d2 जिसे हम ऑक्टाहेड्रल बोलते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं बच्चों? ऑक्टाहेड्रल। तो ऑक्टाहेड्रल की आकृति जो होती है वो कुछ इस प्रकार की होती है। तो देखिए यहाँ पर हम ऑक्टाहेड्रल को ड्रॉ करते हैं तो यहाँ पे अष्टफलकिया जिसे हम बोलते हैं, तो यहाँ पे ए, यहाँ पे चार कोनों पे बी और यहाँ पे चार कोनों पे बी। अब यहाँ पे पांचवा बी और छठा बी। ठीक इसी प्रकार ये sp3d2 की एक्चुअल असली वाली आकृति यानी ज्यामिति है। अब हम XeF4 को इसमें बैठाते हैं तो कैसे करेंगे? यहाँ पे देखिए जिनॉन को हमने बीच में लिखा, चारों फ्लोरीन को हमने हर कोने पे लिख दिया। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो लोन पेयर होगा उसको मैक्सिमम डिस्टेंस पे रखेंगे, क्योंकि valence shell electron pair repulsion V S E P R theory का वीडियो आप देखिए, वहां पे आप समझेंगे कि लोन पेयर लोन पेयर में बहुत रिपल्शन होता है, बहुत रिपल्शन, तो वहां पे लोन पेयर को डिस्टेंस में रखना बहुत जरूरी है। तो ये तो हो गया हमारा संकरण, जिसे हम हाइब्रिडाइजेशन बोलते हैं। अब बात करेंगे हम ज्यामिति की, यानी आकृति की, और आकृति में हम कभी भी एकाकी युग्म नहीं लेते, हम कभी भी एकाकी युग्म नहीं लेते। और आप देखिए ये समतल दिखाई देता है, यह बिल्कुल समतल दिखाई देता है, तो यह समतलीय आकृति का होगा। तो कौन सा अणु जिनॉन यहाँ पे समतलीय आकृति का है। बच्चों नेक्स्ट लेक्चर में और भी प्रश्नों को सॉल्व करेंगे, तब तक इन सभी क्वेश्चन को करिए, वीडियो नंबर ट्वेल्व देखिए और आगे और नेक्स्ट प्रश्न को करेंगे। धन्यवाद, thank you.